नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। कौड़ी जो मां लक्ष्मी का सबसे प्रिय वस्तु है, आज हम इसी का प्रयोग बताएंगे। कौड़ी तीन कलर ज़्यादातर पाया जाता है, सफ़ेद, पीला और काला। हालांकि काला पाना थोड़ा मुश्किल है। तो आज हम आपको तीनों तरह के कौड़ी और गोमती चक्र का प्रयोग बताएंगे। आप अपनी सुविधा अनुसार कोई भी प्रयोग कर लीजिएगा। सफ़ेद कौड़ी का प्रयोग पहले बताते हैं। आप चाहते हैं आपके घर की महिलाएं स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, जीवन में खुशियां आए, तो आप इस दीपावली ग्यारह सफ़ेद कौड़ी ले लें और इसको लाल कपड़े में बांधकर अपने घर के पूरब दक्षिण कोने में कहीं पर अच्छे से रख दें, जिसको हम आग्नेय कोण कहते हैं। देखिएगा घर का वातावरण बहुत अच्छा हो जाएगा। काली कौड़ी, जो इसका सीधा संबंध शनि से है, और काली कौड़ी वैसे तो कम पाया जाता है, लेकिन अगर मिल जाए तो छोड़िएगा मत। एक भी काली कौड़ी मिल जाती है तो उसको डिब्बी में संभाल कर रखें, कोई पारदर्शिता डब्बा में उसको भर कर रखिएगा। और इसको पहले भर के रखने के पहले आपको सिद्ध करना होगा। आप जब पूजा करेंगे आप बैठ जाइए, सामने में कौड़ी को किसी थाली प्लेट में रखें। उसके बाद ओम संग शनैश्चराय नमः, ओम संग शनैश्चराय नमः, इस मंत्र का एक सौ आठ बार जप करें, या आप चाहें तो ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिम पुष्टि वर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुच्यीय मामृतात्, ये महामृत्युंजय मंत्र है, इसका भी एक सौ आठ बार जप कर सकते हैं आपकी मर्जी पर। इसके बाद एक डिब्बी में इसको रखकर अपने घर के पश्चिम कोने में रख दें और रोज दर्शन करें। शनि दोष समाप्त हो जाएगा, साढ़े साती ढैया महादशा अंतर्दशा से मुक्ति मिल जाएगी। अगर आपके घर में कोई बीमार है, लंबे समय से स्वास्थ्य ठीक नहीं हो रहा, दवाई काम नहीं कर रहा, तब पांच काली कौड़ी बीमार व्यक्ति के ऊपर से ग्यारह बार उल्टा उतार लें, उल्टे हाथ में लेकर बहते हुए पानी में छोड़ दें या मिट्टी में कहीं सुनसान स्थान में दबा दें। जल्द ही स्वास्थ्य लाभ होगा, वो स्वस्थ हो जाएंगे। तो ये थी सफ़ेद कौड़ी और काली कौड़ी के उपाय। अब जानते हैं पीली कौड़ी, जो सबसे ज़्यादा आपके पास होगी। तो पीली कौड़ी का उपाय आपके जीवन में खुशियां बढ़ाएगा। अगर आपके घर में कोई अविवाहित है, लंबे समय से विवाह नहीं हो पा रहा है, तो ग्यारह पीला कौड़ी ले लें, पीले वस्त्र में बांधें और जो बच्चे जिनका शादी नहीं हो पा रहा उनके बेडरूम में उत्तर पूरब के कोने में टांग दें या कहीं रैक वगैरह में, अलमीरा वगैरह में रख दें। याद रखिए उत्तर पूरब, जिसको हम पूजा स्थान कहते हैं। ऐसा करने से शीघ्र विवाह के योग बनेंगे। और एक मंत्र है, देहि में सौभाग्यं आरोग्यं देहि में परम सुखम, रूपम देहि जयम देहि यशो देहि द्विषो जहि। और यदि आप अपने मकान में उत्तर पूरब कोने में, जिसको हम ईशान कोण कहते हैं, अगर आपको लगता है कि आपका ईशान कोण ही गड़बड़ है, कई बार हो जाता है, तो 21 यानी 21 पीली कौड़ी या लक्ष्मी कौड़ी पीले कपड़े में बांध कर रख दें तो वास्तु दोष खत्म हो जाता है। वैसे तो पीली कौड़ी आपके रिश्तों को भी बढ़िया करता है, अगर आपस में नहीं बनता हो तो 11 पीली कौड़ी अपने बेडरूम में अपने सिराहने किसी कांच के प्लेट में रख दें। आप चाहें तो पानी में भर के भी रख सकते हैं डाल के, या फिर ऐसे ही रख दें, तो आप लोगों के रिश्तों में जो दरार है वो समाप्त हो जाएगी। तो अभी तक हमने जाना कि कौड़ी का प्रयोग क्या-क्या कर सकता है। अब गोमती चक्र, जिसके बारे में आपने बहुत सुना होगा, एक तरह का ये पत्थर है। तो गोमती चक्र के बहुत सारे प्रयोग हैं। गोमती चक्र को लेकर अगर आप ओम महालक्ष्मी नमः, ओम महालक्ष्मी नमः, या फिर ओम श्रीं श्रिय नमः, ओम श्रीं श्रिय नमः, कोई भी मंत्र अगर आप 108 बार कम से कम जप कर लें अपने पास रखकर, और फिर धन स्थान पर या तिजोरी गले में एक छोटी सी डिब्बी में सिंदूर में डाल कर रख दीजिएगा एक गोमती चक्र, तो आप देखिएगा आपके इनकम बढ़ते जाएंगे, धन बढ़ते जाएंगे, आपके जीवन में धन कभी कमी होगी नहीं। यदि आपका कोई काम लंबे समय से बनता ही नहीं, बनते बनते बिगड़ जाता है, तब दो गोमती चक्र और सफ़ेद कपड़े में इसको सिल लें, गोमती चक्र रखकर और अपने पर्स में जेब में रख लें, जहाँ भी जाइएगा आपका कार्य बन जाएगा। कई बार होता है लोग पैसे नहीं लौटाते। अब ऐसे में 5 गोमती चक्र पर काले रंग के पेन से जो व्यक्ति आपका पैसा लेकर बैठ गया है उसका नाम लिख दें और किसी सुनसान स्थान पर इस अमावस्या यानी कि दीपावली की रात जाकर गाड़ दें और प्रार्थना करें कि जो व्यक्ति आपसे आपका पैसा ले लिया है वो आपको नहीं दे रहा वापस। आप देखिएगा आपका पैसा आपको वापस मिल जाएगा। कई बार होता है कि आपके घर का वास्तु ही गड़बड़ होता है, पूरे घर का, तब आप दीपावली की शाम या रात कभी भी दिन भर में आप 11 गोमती चक्र सफ़ेद कपड़े में बांधकर घर के मुख्य दरवाजे पर लटका दें तो हर तरह के दोषों से मुक्ति मिल जाती है। धन की मुश्किलें जब परेशान करती है तो व्यक्ति का दिमाग भी काम नहीं करता। और अगर हम आज आपको एक धन प्राप्त करने का एक छोटा सा प्रयोग बताएं तो वो आपको सफलता तो जरूर दिलाएगा, साथ ही जीवन में आप एकदम से पॉजिटिव तरीके से आगे बढ़ते चले जाएंगे, क्योंकि तब मां लक्ष्मी बहुत ज़्यादा कृपा बरसाने लगती हैं आप पर। क्योंकि कौड़ी जो आपको पता होगा कौड़ी भी बहुत सारे कलर में आती है, लेकिन जो पीली वाली कौड़ी है वो mahalakshmi को सबसे ज़्यादा पसंद है। तो कौड़ी आज हम उसी का आपको टोटका बताने वाले हैं और ये टोटका बहुत ही काम का है। वैसे तो कौड़ी सफ़ेद, ब्राउन, पीला और चितकबरा हर रंग में आता है। तो mahalakshmi को प्रसन्न करने के लिए 11 कौड़ी की पूजा करें mahalakshmi के सामने रखकर, खासकर जब पूर्णिमा तिथि हो, और इन कौड़ियों को पीले रंग के कपड़े में बांधकर धन के स्थान पर रख दें तो mahalakshmi प्रसन्न होती है। तिजोरी हमेशा पैसों से भरा रहता है। अब मान लेते हैं आप पूर्णिमा तिथि को नहीं कर पाए तो किसी भी शुक्रवार के दिन कर सकते हैं। तो धन की मुश्किलों को दूर करने का ये बहुत ही ज़्यादा दुर्लभ प्रयोग है। अगर 11 कौड़ी ना हो तो एक ही कौड़ी रख के आप कर सकते हैं। दूसरा, देखिए कई बार क्या होता है, आपके घर पर लोगों की बुरी नज़र होती है, लोग बेवजह आपको मुश्किल में डालना चाहते हैं, आपको परेशान करना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि लोगों का टोना टोटका तंत्र क्रिया आप पर असर ना पड़े, तो एक छोटा सा काम करें, आप एक लाल कपड़ा ले लें, इसमें आप 5 कौड़ी बांधें और बांधकर हनुमान चालीसा पढ़ते हुए अपने घर के मुख्य दरवाजे पर लटका दें। घर में सुख समृद्धि बढ़ेगा, टोने टोटके नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करेगी, घर में रहने वाले लोग सुरक्षित रहेंगे और उनका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, यानी हर मुश्किलों से वो बचे रहेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आप बुरी नज़र से बच जाएं, आपके घर में बच्चे हैं, बार-बार उनको नज़र लग जाती है, अक्सर लोगों का शिकायत होता है बच्चे को नज़र बहुत लगती है, तो ऐसे में आप एक पीला रंग का कौड़ी ले लें, से स्वस्थ रहेंगे और मस्त रहेंगे। वैसे तो आज हम एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे जो कुबेर को आपके घर धन की बारिश करने पर मजबूर कर देगा। पीली कौड़ी, पीली कौड़ी आपको पता है ना, तो आपको मार्केट से पीला कौड़ी ले आना है और ये पीला कौड़ी आपको कितना लाना है, 5, 7 या 11, आपकी इच्छा पर है, कम से कम 5 या 7 जरूर ले लें। अब इसको आप पीले रंग के जो, अ, कौड़ी है उसको हरे रंग के कपड़े में बांधें और अपने घर में इसको छुपाकर या कहीं भी कोने में दबा कर रख दें। हरे रंग के कपड़े में बांधकर किसी भी घर के कोने में, खासकर पूरब उत्तर दिशा हो तो अच्छी बात है, कोई भी भारी अलमीरा है, बक्सा है, कुछ भी पड़ा हुआ है, लोहा के सामान है, उससे दबा कर रख दें। लक्ष्मी स्थिर हो जाएगी, आपके जीवन से धन की मुश्किलें दूर हो जाएगी। दूसरा प्रयोग, जब आप धन की पोटली बनाइएगा तो लाल रंग का आपको कपड़े की पोटली चाहिए होगी और इस पोटली में आप सरसों के दाने, धनिया के बीज, कमलगट्टा, कौड़ी, गोमती चक्र, चांदी का सिक्का और जो मसाले आते हैं पूजा में यूज़ करने के लिए, लौंग है, इलायची है, वो सब कुछ डालकर इसको आप कुबेर जी को समर्पित कर दें तो ये स्थिरता को बढ़ाता है। धन का पोटली है ये, तो धन बना रहता है, धन का कमी कभी नहीं होती। इस पोटली को आप पूरे साल स्थिर करके धन के स्थान पर रख दीजिएगा।
दूसरा प्रयोग, एक चांदी की डिब्बी में या आपके घर में जो भी प्लास्टिक का भी डिब्बी है वो भी चलेगा अपने सामर्थ्य के अनुसार, या स्टील का है तो और अच्छा है, उसमें सिंदूर ले लें, एक पीला कौड़ी इसमें डालकर मां लक्ष्मी को समर्पित कर दें और बाद में इसमें ढक्कन लगाकर संभाल कर रख दें, ये लक्ष्मी को स्थिर कर देगा। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव।